कोरोना महमारी की तीसरी लहर की आशंका के बीच हमीरपुर स्वास्तेवी भाग में सभी तैयारियां पुरी कर ली हैं और केसी भी आपात स्थिती से निपटने के लिए पांचों विधानसवाक्षेत्रों के अस्पतालों में ऑक्सिजन प्लांट स्थापित कर दिये हैं मुख्य चिकेटसा अधिकारी हमीरपुर डॉक्टर आरके अगनी होत्री ने बताए कि एननाइटी परिसर में 100 बैट सिविल अस्पताल में 200 बैट का प्रबंथ किया गया है जिससे जादा मरीज होने पर उपचार किया जा सके उन्हने बताए कि जीला में कोविट की पहली लह त्या जारा है जिसके लिए ऑनलाइन मांथिम से भी प्र्सिक्ष दिया जारा है वहीं एक डॉक्टर की टीम टांडरदा मेंडिकल कॉलेज में भी प्रसिक्षन लिली रहे हैं ताकि कोविट की तीसरी लहर से मलपतने में किसी परिशानी का सामना ना करना पड़े देकिन जैसा फर्स्ट वेप का जो एक्स्पीरिंस था उसमें ये दिखा गिया था कि कुछ हमारे बैड की कमी थी के और कुछ जो है था वो ऑक्सिजिटर बैड जो थे उस जगा के इंफरस्ट्रक्ट्टर हमारे पास जो ऑक्सिजिटर थे सिलेंडर से इनकी थोड़ प्रशिश कर रहे हैं और उन मेंसे तीन में हमारे काम चला हुआ है टाउनी डेवी और साथ सुजानपर जो वहां पे लगवग कंपलीशन होने की दर पे है वो काम लगता फस्ट वीक में वो पूरा हो जाएगा ऑक्सिजिट प्लांट और ऑक्सिजिट पाइपलाइन का भी 15 दिन ये 20 दिन में वो भी कंपलीट हो जाएगा दूसरी स्लेंडर और ऑक्सिजिट की बात वो बहुत ही प्रयाप्त मात्रा में हैं मारे पास 300 से करीब हमारे बड़े बाड़े स्लेंडर हैं और इसी तरह 300 से अधिक हमारे पास ऑक्सिजिट कॉंसिटर भी है तो हर NIT में 100 बैड हमारा है जो सीरिस पेशेंट नहीं होते हैं कम सीरिस होते हैं उनके लिए 100 बैड जो है NIT में हैं बाकी लगबग 200 से 300 बैड का इंतजाम जो है वो से अपने सिबल हॉस्पिन में कर रहे हैं वीद ऑक्सिजिट स्पोर्ट